Hi everyone, welcome back to Shalini Classes. First of all, good evening to everyone. शुभ संध्या आप सभी को, राधे राधे, जय श्री कृष्णा, राम राम। हम यहाँ पर क्लास कर रहे हैं फ्रेंड्स मैथ की। मैथ की क्लास मैं स्टार्ट कर रही हूँ। सिलेबस आपके साथ डिस्कस किया हुआ था। हर एक पॉइंट अब एक एक स्टेप बाय स्टेप चलेंगे और देखें। मैंने कल आपकी इंग्लिश भी स्टार्ट की, आपकी आज ये मैथ हो रही है। से डेली डेली अभी आपके सब्जेक्ट एक एक करके सारे स्टार्ट होंगे, सब कुछ होंगे। फिर हम मल्टीपल क्लासेस करेंगे। अभी फ़िलहाल रात है हमारी, वक्त है हमारे पास, तो हम आराम से हर एक चीज़ को पॉइंट टू पॉइंट कवर करते हुए कर लेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज की इस क्लास को। आप जुड़े हैं Shalini क्लास साथ, मैं हूँ शालिनी, सभी का यहाँ पर स्वागत है। कोई प्रॉब्लम अगर आपको होती है तो आप कमेंट बॉक्स में मुझे पूछिए, आपको हर चीज़ बताई जाएगी। टेलीग्राम का लिंक आपको दिया गया है कमेंट बॉक्स में पिन करके, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी है। और नाम Shalini Classes, आप ज्वाइन कर सकते हैं। ये पीडीएफ या और भी संबंधित जितनी भी बातें जो यहाँ नहीं शेयर हो पाती हैं वो वहाँ पर आपको मिल जाएंगी। आपको हर एक चीज़ पॉइंट बताई जाएगी, समझाई जाएगी। ध्यान से देखिए, सुनिए, समझिए, स्टेप बाय स्टेप सबको फॉलोअप करते चलिए। और प्लेलिस्ट आपकी बनी हुई है, प्लेलिस्ट में आपको स्टेप बाय स्टेप जैसे जैसे क्लासेस होते चलेंगे आपको वहाँ पर सब कुछ मिलता जाएगा। आज है यहाँ पर जुलाई, बाईस जुलाई, अभी जुलाई में आठ सात आठ दिन है, तो ये क्लासेस हम करेंगे। फिर अगस्त से हम और मल्टीपल क्लासेस करते हुए आगे बढ़ते हुए हर चीज़ को कवर करने का प्रयास करेंगे। आप सभी को यहाँ पर डेली टाइम पर आना है और क्लासेस को कंडक्ट करना है। आज की जो क्लास मैथ की, वहाँ पर हम एलसीएम और एचसीएफ के बारे में स्टार्ट करेंगे। और आपके सिलेबस में एलसीएम एचसीएफ के बारे में डिलीट फर्स्ट सेमेस्टर में भी था, सेकेंड में भी है, तो इनके बारे में डिटेल में जानेंगे। पहले बेसिक चीज़ें जितनी हैं उनके बारे में जानेंगे, फिर आपके सिलेबस में जो कुछ दिया गया वो नेक्स्ट डे करके डालेंगे। तो आज की इस मैथ की क्लास में मैं सिर्फ बेसिक चीज़ों को बताऊंगी और बेसिक ही आपके सिलेबस में दिया गया, बेसिक सवाल ही आपको देखने को आएंगे और टफ लेवल के भी आएंगे, लेकिन शुरुआत हम बेसिक से करेंगे। तो चलिए देखते हैं एलसीएम एचसीएफ क्या है, निकालते कैसे हैं, करते कैसे हैं। मेरा मोटो सिर्फ मैथ उन बच्चों को पढ़ाना है जिनको मैथ का एम भी नहीं आता। जिन्हें आती है मैथ वो बच्चे बहुत अच्छे से कर सकते हैं, वो अच्छे से कर भी लेते हैं। जिन्हें मैथ बिल्कुल नहीं आती, सिर्फ मैं उनको मैथ करने का पूर्ण प्रयास करती हूँ कि उनका मैथ बैक ना लगे और पास आउट हो जाए। तो ये क्लास पहली है। चलिए, आप दो शब्द से बहुत अच्छे से जानते हैं, एक है एलसीएम और एक है एचसीएफ। अच्छे से जानते हैं, पहले पढ़ा भी है, बेसिक क्लास में हमने इनके बारे में जाना भी है। LCM, L for least, C for common, M for multiple. LCM least common multiple, लघुत्तम समापवर्तक कहा जाता है। उसके बाद सेम इसी तरह से एचसीएफ, तो H for highest, C for common, F for factor, महत्तम समापवर्तक। एलसीएम और एचसीएफ, लीस्ट कॉमन मल्टीपल और हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, इनके बारे में आपको एक डिटेल पता होनी चाहिए, तब आप समझ पाएंगे कि ये एक्चुअल में है क्या, बच्चे गलतियां क्यों करते हैं। तो क्या आपको जो यहाँ पर ये मल्टीपल और फैक्टर दिया है, दो शब्द आपको मिल रहा है, क्या इसकी हिंदी आप में से बहुत सारे बच्चे यहाँ पर होंगे जो जानते होंगे, बहुत सारे नहीं भी जानते होंगे, बहुत सारे भूल गए होंगे। तो क्या मालूम है मल्टीपल की हिंदी मीनिंग क्या होती है और फैक्टर की हिंदी मीनिंग क्या होती है?
मल्टीपल की और फैक्टर की हिंदी मीनिंग क्या होती है? तो मल्टीपल का मतलब गुणज होता है। क्या होता है? मल्टीपल का मतलब गुणज होता है। फैक्टर का मतलब क्या होता है? फैक्टर का मतलब क्या है? गुणनखंड होता है। क्या होता है? गुणनखंड होता है। मल्टीपल का मतलब गुणज होता है, फैक्टर का मतलब गुणनखंड होता है। अब मल्टीपल और फैक्टर से क्या बात समझ में आई? एक बात ये कही जाती कि एलसीएम का मतलब वह छोटी से छोटी संख्या, सभी संख्याओं में से आप जैसे तीन सेट दे दिया गया, तीनों में कहा गया कि एलसीएम निकालिए, तो तीन संख्याओं में से एक ऐसी छोटी सी संख्या निकलेगी जो तीनों में कॉमन होगी, वो हमारी एलसीएम होगी। वो हमारी क्या होगी? वो हमारी एलसीएम होगी। समझ में आ रही है बात? क्लियर हुआ? अगर हम इसी का बात करते हैं एचसीएफ की, तो एचसीएफ क्या होता है? वह बड़ी से बड़ी संख्या, वह बड़ी से बड़ी संख्या, छोटी से छोटी संख्या एलसीएम, बड़ी से बड़ी संख्या कॉमन संख्या एचसीएफ। लेकिन मल्टीपल और फैक्टर में ना बहुत बड़ी बात छिपी हुई है। मल्टीपल का मतलब ये होता है कि दी हुई संख्या जो है ना, वो उस संख्या से, दी हुई संख्या से डिवाइड हो जाए और उस संख्या को पूरी तरह डिवाइड कर दे। से डिवाइड हो जाए और को डिवाइड हो जाए, दोनों में फ़र्क होता है। जैसे मैं आपको आगे दिखाऊं तो आपको समझ में ज़्यादा क्लियर आएगा। कैसे? गुणज जो आपको मल्टीपल आया उसकी मीनिंग सभी को क्लियर दिख रहा होगा। ये जो मल्टीपल का मतलब है, इसकी हिंदी मीनिंग है गुणज, ठीक। गुणज का मतलब होता है दी हुई संख्या। मैंने आज लिख दिया है, इसीलिए आप लोग भी लिख लेना, बहुत बच्चों को नहीं पता है। गुणज का मतलब होता है दी हुई संख्या से पूरा डिवाइड होना, मतलब जो संख्या दी गई है उस संख्या से पूरे तरह कट जाना, पूरी तरह विभाजित हो जाना, तो वो क्या होता है? वो गुणज कहलाता है, वो मल्टीपल कहलाता है। उस नंबर का मल्टीपल कि जो संख्या दी गई है वह संख्या उस संख्या से पूरी तरह डिवाइड हो जा रही है, दी हुई संख्या से पूरी तरह डिवाइड होना हमारा गुणज कहलाता है। आइए आगे बात करते हैं। जैसे उदाहरण देखिए, उदाहरण में मैंने बयालीस लिया है, तो बयालीस के मल्टीपल की बात करें तो बयालीस, बयालीस के बाद मल्टीपल्स का चौरासी, फिर एक सौ छब्बीस, एक सौ अड़सठ और सो ऑन। और ये मालूम है आपको, ध्यान क्या रखना है कि ये जो आपका मल्टीपल होता है ये इनफाइनाइट होता है, ये अनिश्चित है, ये निश्चित नहीं होता है, फिक्स नहीं होता, सर्टेन नहीं होता, ये बढ़ता जाता है, बढ़ता जाता है। आप मल्टीपल किसी के भी फिक्स नहीं बता सकते हैं कि इसके इतने ही मल्टीपल होंगे, क्योंकि ये 42 यहाँ पर जो आपको दिया गया है इसके अनंत मल्टीपल हैं। अगर इसी का 64 दिया रहा है तो इसके भी अनंत मल्टीपल होंगे, अगर 23 दिया रहा है, 25 4 दिया रहा है तब भी रहेंगे।
अगर आपको 52 दिया है बहुत सारे रहेंगे, आपको 58 दिया है बहुत सारे रहेंगे, 96 दिया है बहुत सारे रहेंगे। तो मेरा मतलब बताने का क्या है कि किसी भी संख्या का अगर आपको मल्टीपल कह रहा है, लिखा है कि किसी भी किसी भी दी हुई संख्या का गुणज क्या सीमित होता है या कथन सत्य है या असत्य है, तब आप वहाँ पर लिखेंगे असत्य है। क्यों? क्योंकि किसी भी संख्या का जो मल्टीपल होता है वो सीमित नहीं होता है, वो बढ़ता ही जाता है। वो क्या होता है? वो बढ़ता ही जाता है। आप जितना इसमें गुणा करते जाएंगे वो संख्या उतनी बढ़ती चली जाएगी। 42 में आप जैसे आपको बढ़ कैसे रहा है, आपने यहाँ पर ट्वेल्व फोर्टी टू लिखा हुआ, 42 में आप दो से पहले एक से गुणा करा, फिर 42 पे दो से गुणा करो, फिर 42 पे तीन से गुणा करो, फिर 42 पे चार से करो, फिर पाँच से करो, फिर छः से करो, फिर सात से करो, फिर आठ से करो, फिर नौ से करो, फिर दस से करो, फिर ग्यारह से करो, बारह से करो, तेरह से करो, चौदह, जितना आप संख्या में उस संख्या से गुणा करते जाओगे वह संख्या से वो मल्टीपल उसका बढ़ता जाएगा। इसीलिए कहा गया कितनी भी संख्या, किसी भी संख्या का मल्टीपल कहा कहा जाए कि पंद्रह का मल्टीपल लिखा है लिखिए, डेढ़ सौ का मल्टीपल लिखिए, नाइन्टी एट का मल्टीपल लिखिए, आपको सेवेंटी एटी फाइव का मल्टीपल लिखिए, एटी सिक्स का मल्टीपल लिखिए। तो क्या करना है उसमें उतनी संख्या का कितना मल्टीपल कहा गया, कहा गया है कि ऐसे आपको कहा गया कि बारह के पाँच मल्टीपल लिखो, बारह के पाँच मल्टीपल लिखो, तो बारह के टेबल पाँच बार पढ़ते हुए लिखते चले जाओ आप, तो वो क्या होता है, वो उसका मल्टीपल है। इसीलिए ये ये जो है ये निश्चित नहीं होता, ये इनफाइनाइट तक जाता ही जाता है, चला जाता है, फिक्स्ड है। तो ध्यान रखिएगा, बहुत बेसिक सी बात है जो बहुत सारे बच्चों को नहीं पता होगी। शुरुआत है इसीलिए एकदम पॉइंट टू पॉइंट बताऊंगी। हम जल्दी वाला काम तब करते हैं जब एकदम एकदम नज़दीक में हो, अभी आराम से करेंगे तो बेसिक पता होना चाहिए, ठीक है। तो ये हो गया। आइए बात करते हैं गुणनखंड की, जिसको हम इंग्लिश में क्या कहते हैं, फैक्टर। गुणनखंड की परिभाषा होती है कि गुणनखंड मतलब दी हुई संख्या को डिवाइड करने वाली संख्या, दी हुई संख्या को पूरी तरह कंप्लीटली डिवाइड करने वाली संख्या, विभाजित करने वाली संख्या, भाग देने वाली संख्या। तो वो क्या होती है, वो हमारे गुणनखंड, वो हमारी फैक्टर कहलाती है। और फैक्टर जो होता है वो फिक्स्ड होता है। ये जो फैक्टर है ये निश्चित है। फैक्टर क्या है, निश्चित है। बारह के फैक्टर क्या है, निश्चित है। दो से कट जाएगा बारह, तीन से कट जाएगा बारह, चार से कट जाएगा बारह, छः से कट जाएगा बारह और बारह से कटेगा। बाकी बारह की संख्या किसी से कट नहीं सकती। आप कुछ भी कर लो, आसमान पाताल एक कर दो, आप बारह की संख्या किसी और संख्या से नहीं काट सकते। इसीलिए ये फिक्स्ड होता है, इसीलिए ये निश्चित होता है, ये सर्टेन होता है। जैसे अब ये बात समझ में आ गई, क्लियर सभी को, ईच एंड एवरी वन। मैथ की क्लास पॉइंट टू पॉइंट, जल्दबाजी नहीं करेंगे, हर एक बात बताऊंगी। डेली क्लास करने की करूंगी मैं, मैथ की क्लास डेली लगा दूंगी, ठीक है, और डेली आपको समझाऊंगी, लेकिन आपको पढ़ना होगा, समझना भी होगा।
ये बात क्लियर हो गई सभी को। चलिए अब बात कर लेते हैं एलसीएम की एक छोटी सी परिभाषा की कि एलसीएम की परिभाषा क्या होती है। आप डेफिनेशन क्या जानते हो, लिखने को तो नहीं आएगी, लेकिन ये गुणनखंड निकालने को और मल्टीपल निकालने को आ जाता है कि थर्टी सिक्स का मल्टीपल बताइए, फोर्टी एट का मल्टीपल बताइए, फोर्टी नाइन का जो है फैक्टर बताइए। तो ऐसे डिफरेंट डिफरेंट क्वेश्चन आपको छोटे छोटे पुट ऑन कर लिए जाते हैं, ठीक है। चलिए आइए देखते हैं क्या एलसीएम की डेफिनेशन। वह छोटी से छोटी संख्या जो दी हुई संख्या से पूरी तरह डिवाइड हो जाए, वह छोटी से छोटी संख्या जो दी हुई संख्या से पूरी तरह कंप्लीटली डिवाइड हो जाए वो हमारी एलसीएम होती है। जैसे दो तीन चार, इसका जो एलसीएम होगा वो क्या आएगा, बारह आएगा। कैसे आ रहा है, आपको एलसीएम निकालना तो आता ही है। तो इसकी सबसे छोटी संख्या दी हुई सभी संख्या की छोटी संख्या आप यहाँ पर क्या लोगे, आप दो को ले लो, आप तीन को ले लो, चार को ले लो, आप इसको एलसीएम निकालोगे दो एक नाम दो, तीन उतर जाएगा, ये दो दूनी चार होगा, फिर दो आएगा, दो उतर जाएगा, ये एक हो जाएगा, ये तीन है ही है यहाँ पर और ये एक है, तो ये तीन बार जाएगा, यानी कि दो दूनी चार और तीन चौक बारह। तो इसका एलसीएम क्या निकल के आया, बारह। तो यहाँ पर ये है एक छोटा सा क्वेश्चन और इसका छोटा सा उदाहरण। आगे चलिए एच सी एफ की बात करते हैं अगर, तो वह बड़ी से बड़ी संख्या, वह बड़ी से बड़ी संख्या जो दी हुई संख्या को पूरी तरह डिवाइड कर दे। तो यानी कि क्या मतलब है कि ये जो बारह की संख्या दी हुई संख्या से पूरी तरह डिवाइड हो जाए, यानी कि यह बारह जो है ये दो से भी बारह कट जाएगा, तीन से भी कट जाएगा, चार से भी कट रहा है। तो दी हुई संख्या, वो संख्या कौन सी है, बारह। इस संख्या से दी हुई पूरी वह सवा छोटी एक ऐसी छोटी से छोटी संख्या है जो ये संख्याएं दी गई हैं इन संख्या से पूरी तरह कट रहा है। इसका मतलब यही होता है कि दी हुई संख्या वह छोटी से छोटी संख्या, यह एक ऐसी संख्या है जो अलग अलग ये संख्याएं दी हुई हैं इनसे सबसे कट रहा है और पूरा ज़ीरो बटा ज़ीरो आ रहा है। और इसमें एच सी एफ में भी वही चीज़ है कि वह बड़ी से बड़ी संख्या जो दी हुई संख्या को पूरी तरह डिवाइड कर दे, तो वह बड़ी से बड़ी संख्या यहाँ पर एक है जो एक को भी डिवाइड कर देगी, तीन को भी कर देगी, चार को भी कर देगी। तो ये एक एच सी एफ का फॉर्मूला मतलब आपको परिभाषा है, एग्जाम्पल है, एल सी एम की परिभाषा और एग्जाम्पल है। यहाँ तक सभी को समझ में आई बात है, एकदम क्लियर पॉइंट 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 सब बात बताई मैंने। चलो इसी तरह क्लास को लाइक करो, जिन्होंने क्लास को लाइक नहीं किया फिर आगे बढ़ेंगे, एग्जाम्पल्स देंगे, कुछ और बातें बताऊंगी। डू इट फास्ट, क्योंकि मंदिर में आना है तो घंटी ज़रूर बजाना है। आज मैं आप लोगों की क्लासेस बाई शालिनी पे जो हमारा नया चैनल, वहाँ पर भी मैंने इंग्लिश की क्लास लगवाई थी, जहाँ पर इंग्लिश के सात आठ सात आठ छः क्वेश्चन करवाए थे मैंने, तो वो भी क्लास ज़रूर देखिए। लिंक आपको कमेंट बॉक्स में उसका मिलेगा, या तो यूट्यूब पे आप सर्च कर सकते हैं क्लासेस बाई शालिनी। मेरी ही क्लासेस है, मेरा ही चैनल है, जहाँ पर मैं आपको वहाँ पर भी क्वेश्चंस करवाऊँ और क्वेश्चंस मैं वहाँ पर ज़्यादा करवाऊँ। जैसे आज एलसीएम पढ़ा दिया, कल फिर एलसीएम करेंगे, फिर आगे चलेंगे दूसरा चैप्टर पढ़ेंगे, तो एलसीएम के क्वेश्चंस वहाँ पर होते रहेंगे, ताकि आप एलसीएम इस बार भूलो नहीं, आप वो गलती इस बार करो नहीं, ठीक है। इसीलिए मैंने उसको क्रिएट किया हुआ है कि आपके वहाँ पर रिवीजन साथ साथ चलते रहेंगे, मैं क्लासेस करूँगी ताकि आपका रिविज़न होता रहे।
चलिए आगे बढ़ते हैं, इसी के साथ देखते हैं ये है। अब आप लोगों को थोड़ा सा ध्यान रखना है। सबसे पहले कुछ एग्जाम्पल्स देख लेते हैं। तो एग्जाम्पल जैसे मान लीजिए मैंने यहाँ पे एग्जाम्पल लिया है बारह का, अठारह का और चौबीस का, तीन संख्या मैंने ली है। बहुत बेसिक सा है इसका एलसीएम निकालना। तो यहाँ पर ये एलसीएम मैंने भाग विधि से निकाला, किससे, डिवीज़न के मेथड से निकाला। कैसे किया, बारह लेके गए, अठारह लेकर चौबीस लेकर, तो बारह यहाँ पर आपके छः बार में कट जाएगा और ये दोनों अठारह कट जाएगा, बारह दूना चौबीस कट जाएगा। फिर दो से लेके जाएंगे, दो तीन छः कट जाएगा, तीन ये नौ उतर जाएगा, ये बारह जो है छः से कट जाएगा, फिर छः उतर जाएगा। अब आप चाहो तो एक बार दो से और ले जाके कर लो, मैंने नहीं किया है, मैंने ऐसे डायरेक्ट लिख दिया। तीन एक नम तीन हो गया, तीन तिरका नौ हो गया और तीन दूनी छः हो गया। अब आप सोच रहे हो कि क्या इसका एलसीएम आएगा, तो इसका एलसीएम कैसे निकालेंगे। जब ज़रूरी नहीं होता है कि एकदम एंड तक ले जाके एक एक करके आओ, एकदम फिक्स नहीं करना चाहो तो कर लो, सही वो भी होता है, नहीं करना चाहो तो मत करो, कोई दिक्कत नहीं। तो ये तीन और दो जो यहाँ पर लिखा है इसका गुणा हो जाएगा, छः हो जाएगा। और यहाँ पर दो दूनी चार, ठीक है, और चार दिया है बारह, बारह छः कितना होता है, बारह गुणे छः कितना होता है, बहत्तर होता है, सेवेंटी टू। इसका आप एलसीएम निकालोगे सेवेंटी टू आएगा। तो ध्यान रखिएगा कि आपको इस तरीके से कई सारे सवाल दिए होंगे जो कि आपको भाग विधि से निकालने होंगे और इस तरीके से हम आसानी से निकाल लेंगे। मैं भी इस तरह के सवाल और लगवाऊंगी कई सारे, लेकिन आज छोटा सा एग्जाम्पल मैंने लिया। अब देखिए ये बात हो गई, यहाँ तक समझ में आया। अभी हम सिर्फ एलसीएम के बारे में जान रहे हैं, एचसीएफ बाद में करेंगे, पहले एलसीएम पे पूरा अच्छे से कमांड कर लेंगे फिर एचसीएफ पे चलेंगे। तो देखो सबसे पहले ये दिमाग में रखना कि एलसीएम को निकालने के, एलसीएम को लगाने के दो तरीके होते हैं। एक तो भाग विधि होती है, एक गुणनखंड विधि होती है, ठीक है। एक भाग विधि से भी हम निकालते हैं और एक गुणा की विधि से भी हम निकालते हैं। तो एक फैक्टराइजेशन मेथड होता है, डिवीजन मेथड होता है, दोनों मेथड का इस्तेमाल करके ही सवाल लगाते हैं। तो मैंने दोनों मेथड के यहाँ पर एग्जाम्पल लिए हैं, दोनों मेथड के बारे में बताऊंगी, फिर आपको कल से एक एक मेथड का खूब सारे प्रश्न लगवाऊंगी ताकि आपको ये कॉन्सेप्ट क्लियर रहे। और आपको सारे सेमेस्टर जो ये सेमेस्टर्स की पूरी सब्जेक्ट की पूरी ऑल टोटल नोट्स है वो telegram channel पर मिलेगी। आपको पेड कोर्स खरीदना होगा, नोट्स बनानी होगी, मैथ की भी हैंड रिटन नोट मिलेगी इस बार, ठीक है। तो वो चीज़ लेकिन ये आपको अगस्त से अवेलेबल हो जाएगी। लिंक आपको कमेंट बॉक्स में दिया गया, वहाँ पर शिव सर उनसे कांटेक्ट करना लेनी है। यहाँ पर क्लासेस आके देख के समझनी है और वहाँ पर अपनी नोट्स खुद जाके मार्केट से कॉपी लेके उस नोट्स में से आपको छोटी छोटी नोट्स को फाइंड आउट करके अपने आप से लिखना है, ताकि आप जो है काम दो चार घंटे पाँच घंटे पढ़ाई करो, वो आपके लिए ज़्यादा अच्छा होगा, ठीक है। ध्यान रखिएगा इस चीज़ को, जितना आप लिखेंगे उतना आपको आएगा समझ में भी, तो ये ध्यान रखिए क्योंकि नोट्स मैंने बना कर रख ली, प्रिपेयर हो रही है, तो बहुत कुछ आपको हेल्प मिल जाएगी और एक साथ मिल जाएगा ताकि आप जल्दी से कोर्स पढ़ पाएंगे। चलिए ठीक है, तो ये चीज़ें यहाँ पर भाग विधि की हुई गुणा। अब एक विधि के बारे में आओ धीरे, लेकिन कुछ एग्जाम्पल पहले और देख लो। जैसे मैंने बारह और सोलह के एलसीएम लिया, ठीक है, बारह और सोलह के यहाँ पे मैंने एलसीएम लिए हैं। एलसीएम हमें बारह और सोलह का निकालना है, तो बारह और सोलह का आप गुणनखंड विधि से करना चाहो तो इससे कर सकते हो। मैंने यहाँ पर क्या किया है, यहाँ पर मैंने बारह के मल्टीपल लिखे हुए हैं और सोलह के मल्टीपल लिखे हुए हैं। तो बारह की मल्टीपल का मतलब क्या है कि मैंने बारह की टेबल को पढ़ा है, मैंने बारह का पहाड़ा पढ़ा है, सोलह का भी पहाड़ा पढ़ा है। तो बारह का मल्टीपल इसीलिए कह सकते हैं कि इनफाइनाइट तक हो सकता है, क्योंकि हम जितना बार पढ़ते जाएंगे उसका उतना बार उत्तर मिलता जाएगा। तो बारह की टेबल जितनी बार, बारह का नम बारह, बारह चौबीस, बारह छत्तीस, बारह चौक अड़तालीस, बारह पंचे साठ, बारह छः बहत्तर, चौरासी, छियानवे, आगे बढ़ता गया। सोलह का सोलह बत्तीस, सोलह अड़तालीस, सोलह चौका चौदह, सोलह पंचासी, सोलह चौरानवे, सोलह सत्तर एक सौ बारह, सोलह अट्ठाईस अट्ठाईस, सोलह एक सौ चौवालीस, सोलह दामा एक सौ कितना होता है, एक सौ साठ होता है। तो आप क्या करोगे, जितना टेबल पढ़ते जाओगे उतना वो बढ़ता जाएगा। तो आपको देखना क्या है कि आपको जैसे यहाँ पे मल्टीपल दे दिया गया बारह और सोलह का, तो इसका एलसीएम बताना हो तो क्या बताएंगे। तो हम इन दोनों संख्याओं में से क्या करेंगे, जो कॉमन होगा दोनों में उनको छांटेंगे, उनको उन सब बाहर निकालेंगे। तो यहाँ पर अभी तक कुछ अगर कॉमन दिख रहा है तो वो हमें अड़तालीस ही दिख रहा है जो इन दोनों में कॉमन है, ठीक है। क्या है, और भी संख्याएं कॉमन होती हैं, लेकिन हमको और संख्याओं से मतलब नहीं होता। क्यों? क्योंकि हम जब एलसीएम निकालते रहते हैं तो हम छोटी से छोटी संख्या ढूंढते हैं। तो यहाँ पर से एक संख्या मान लीजिए और नाइन्टी सिक्स कॉमन और है, तो ये नाइन्टी सिक्स भी कॉमन होगा, लेकिन नाइन्टी सिक्स एलसीएम नहीं लिया जाएगा। एलसीएम वही संख्या ली जाएगी जो सबसे छोटी होगी। तो फोर्टी एट बड़ा है, फोर्टी एट छोटा है कि नाइन्टी सिक्स छोटा है? ऑफकोर्स फोर्टी एट छोटा है। और हम एलसीएम निकाल रहे हैं, भाग विधि से कर रहे हैं, मतलब हम छोटी से छोटी संख्या को फाइंड करना है, तो वो छोटी छोटी संख्या जो होगी वो बारह और सोलह का जो होगा वो अड़तालीस ही होगा। अब कैसे, मतलब क्या समझे कि ये छोटी से छोटी संख्या अड़तालीस कैसे हुई और ये एलसीएम कैसे हुआ, क्योंकि बारह में बारह से अगर अड़तालीस में भाग दोगे तो कट जाएगा, बारह चौक अड़तालीस होता है, और सोलह से भी भाग दोगे सोलह तीन अड़तालीस, तो सोलह से भी कट जाएगा। यानी कि ये अब अड़तालीस एक ऐसी छोटी से छोटी संख्या है जो दी हुई संख्याओं से पूरी तरह कट जा रही है, ठीक है। क्लियर आ रहा है? आज समझा दे रही हूँ, समझ लीजिए। चलिए आगे बढ़िए। अब एक एग्जाम्पल और दिया हुआ है, फटाफट ज़रा आप लोग लगाइए इसका उत्तर, जल्दी से बताइए, जल्दी से बताइए कि चौबीस चौबीस तीस और चालीस का डिवीज़न मेथड से, भाग विधि से एलसीएम क्या आएगा। डू इट फास्ट गर्ल्स, जल्दी, बॉयज से पहले लगाइए, सभी गर्ल्स लगाएंगे, सारे लोग जल्दी से कॉपी करिए। ये ज़रूरी नहीं होता है कि मैं आपको हर चीज़ देखती ही रहूँ तभी आप इस करिए, लगाइए कि चौबीस तीस चालीस का एलसीएम क्या होगा। जिन्हें बेसिक पता है आते हैं वो आराम से कर लेते हैं, अच्छी बात है, जिन्हें नहीं पता है वो भी लगाएं कि चौबीस तीस और चालीस का जो आपको एलसीएम निकालना है वो आप कैसे, मैथ की जब भी क्लासेस हो तब आप लोग तुरंत जो है अपना पेन कॉपी लेके बैठो और लगाओ। तो चौबीस तीस चालीस का अगर हमको कहा जाएगा, ऐसा लिखा रहेगा, प्रश्न आएगा इस तरह से, बहुत सारी संख्याएं आपको दी रही, लिखा जाएगा भाग विधि से सॉल्व करिए, भाग विधि से हल निकालिए। तो आप चौबीस को, तीस को, चालीस को भाग विधि से जब बताएंगे तो कैसे बताएंगे, आराम से पहले सबसे पहले हम देखिए दो से लेके जाएंगे, बारह दूना चौबीस, पंद्रह वैसे उतर जाएगा, बीस चालीस बीस से कट जाएगा। फिर हम यहाँ पर क्या करेंगे, फिर दो से ले जाएंगे, दो छंग बारह होगा, पंद्रह उतर जाएगा, बीस जो है दस से कट जाएगा, दो दामा दस, दो दामा बीस। फिर हम दो से करेंगे तो यहाँ पर आप देखो दो तिहाई छः कट जाएगा, पाँच पंद्रह उतर जाएगा, दो पंचे दस हो जाएगा। अब हम क्या करेंगे, तीन से ले जाएंगे, तीन करना हम तीन, तीन बजे पंद्रह और पाँच ऐसे उतर जाएगा। फिर पाँच से ले जाएंगे एक एक एक, यानी कि दो गुणे दो गुणे दो गुणे तीन गुणे पाँच। तो यहाँ पर हम इसको गुणा करेंगे तो हमारा जो एलसीएम निकल के आएगा चौबीस तीस और चालीस, चौबीस तीस और चालीस का एलसीएम एक सौ बीस आएगा। कितना आएगा, एक सौ बीस। एक सौ बीस आपका आ रहा है, जिन बच्चों का एक सौ बीस आ रहा है उनका करेक्ट है। अब ये एक सौ बीस एलसीएम क्यों बना, क्योंकि एक सौ बीस चौबीस से भाग, अगर हम चौबीस से एक सौ बीस में भाग देंगे कट जाएगा, हम अगर तीस से भाग देंगे तब भी एक सौ बीस कट जाएगा, हम चालीस से भाग देंगे तब भी एक सौ बीस पूरी तरीके से कम्प्लीटली कट जाएगा। तो ये हमारा चौबीस तीस चालीस का भाग विधि से एलसीएम हो गया। क्या हो गया, भाग विधि से एलसीएम हो गया, आराम से आ गया, इजी भी है। आगे बढ़िए। अब एक बात और बहुत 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 इंपॉर्टेंट है, जिन्हें नहीं पता है वो ज़रूर जान लें। देखो मैंने नोट्स में इंपॉर्टेंट लिखा हुआ है कि जब ये खंड जो हम ये डिवाइड करते हैं, ये हमेशा अभाज्य संख्याएं होती हैं, ये हमेशा प्राइम नंबर होता है, ये हमेशा बढ़ते हुए क्रम में आता है। हम हमेशा शुरुआत दो से करते हैं, दो से भाग देंगे, फिर तीन से भाग देंगे, फिर पाँच से भाग देंगे, फिर सात से भाग देंगे, फिर ग्यारह से भाग देंगे, फिर तेरह से भाग देंगे। ऐसे ऐसे करके हम हमेशा जो अभाज्य संख्याओं का सेट होता है उनकी तरफ आगे बढ़ते जाते हैं। और यहाँ पर हमेशा दो तीन पाँच सात होंगे, कभी आपको चार नहीं दिखेगा, कभी आपको छः नहीं दिखेगा, कभी आपको आठ नहीं दिखेगा। क्या आज तक की लाइफ में जब भी कभी एलसीएम निकाला तो दो चार छः आठ बारह सोलह कभी देखा, अठारह कभी देखा? नहीं देखा होगा। ध्यान गौर फरमाइए, ये एक इम्पॉर्टेंट बात है जो बहुत सारे बच्चों को नहीं पता है। तो मैं आपको बहुत अच्छी बात समझा रही हूँ कि डिवाइड हमेशा प्राइम नंबर ही यहाँ पर होता है, हमेशा अभाज्य संख्याएं होती हैं जो दो तीन पाँच सात ग्यारह तेरह के बढ़ते हुए क्रम में आगे बढ़ती हैं और चलती जाती हैं। आगे बढ़िए, क्लियर? कुछ बात समझ में यूनिक हट के मिली ना, ऐसे ही सब बताए जाएंगे। चलो अब देखो, अब ये लगाओ, अब यही गुणा विधि से दिया गया है आपको, यही चौबीस और तीस और चालीस को गुणा विधि से एलसीएम निकालना है। अभी तक आपको मैंने भाग विधि से निकालना सिखाया, अब हम इसे गुणा विधि से कर देंगे तो हमको दोनों विधि से समझ में आ जाएगा। जैसे गुणा विधि से करना होगा तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, फैक्टर निकालेंगे। तो चौबीस का फैक्टर निकालोगे तो ये आएगा बारह से कटेगा, फिर छः से कटेगा, फिर तीन से, फिर तो दो गुणे दो गुणे दो गुणे तीन। तो हम क्या लिख देंगे, दो कितनी बार आया है, तीन बार, दो की पावर तीन हो गई, और तीन कितनी बार आया, एक बार, तो तीन की पावर एक हो गई, लिख दिया। फिर तीस को किया तो पंद्रह बार कटा, पंद्रह से कटा, फिर पाँच बार, तो दो गुणे तीन गुणे पाँच, दो भी एक बार में आया, तीन भी एक बार आया, पाँच भी एक बार आया। फिर हमने क्या किया, चालीस बीस दस दस पाँच, दो गुणे दो गुणे दो गुणे तीन, तो दो कितनी बार आया, तीन बार, पाँच कितनी बार आया, एक बार।
अब जितनी भी गुणा विधि में क्या होता है, जो हाईएस्ट पावर होती है, गुणा विधि में एक हट के नहीं है, जो बड़ी पावर है, जो हाईएस्ट पावर है हम उसको लेते हैं। तो गुणा विधि में जो हाईएस्ट पावर उसको ले लो। तो हाईएस्ट पावर यहाँ पर दो कितनी बार आया है, दो तीन बार दोनों में आया, तो दो तीन बार ले लिया। सबसे ज़्यादा दो जो है वो तीन बार ही आया है। फिर तीन कितनी बार आया, तो एक बार एक बार एक बार, तो हमने इसको भी ले लिया। पाँच कितनी बार आया, एक बार, तो पाँच ले लिया। तो दो का तीन, दो की पावर तीन का मतलब क्या है, दो गुणे दो गुणे दो गुणे दो, ठीक। तो ये कितना हो गया, आठ हो गया, आठ लिख दो। तीन की पावर एक, तीन हो गया, पाँच हो गया, तो इसको गुणा करोगे तो एक सौ बीस आएगा। आपका गुणा विधि से भी वही एलसीएम एक सौ बीस आया। आप भाग विधि से लगाओ तब भी वही आना चाहिए, आप गुणा विधि से लगाओ तब भी आपका वही सेम आंसर आना चाहिए, आंसर आपके अलग नहीं होने चाहिए। तो आज की क्लास मैं करना चाहूँगी अब ओवर, इतना ही बताऊंगी। कल मैं फिर आपके लिए मैथ की क्लास फिर होगी, सभी टाइम पर आइए, पढ़िए, समझिए, देखिए, जितना हो सके उतना इसको व्हाट्सएप पे, टेलीग्राम पर खूब सारा शेयर करिए। आपकी यह क्लासेस डेली पाँच पी एम पर होती है, दूसरी क्लासेस मैं आपकी जल्दी ही शेड्यूल करूँगी, ठीक है। तब तक मैंने आपके नोट्स वगैरह प्रिपेयर कर लूँ और काम कर लूँ, ताकि आपके फिर आराम से मैं भी सारी क्लासेस आपको करवाऊँ और हर चीज़ आपको मिलेगी, समझाई जाएगी। चलो फ्रेंड्स, फिर क्लास को फटाफट सब लोग करना लाइक, जितना हो सके उतना मैथ की क्लास को शेयर करिए, टाइम पर आइए, पढ़िए, समझिए, देखिए। आपकी एक क्लास क्लासेस बाय शालिनी भी हुई थी, एक क्लास यहाँ पर हो गई, दो क्लास आज की हो गई, और भी क्लासेस धीरे धीरे करके बढ़ेंगी, सिखाई जाएंगी, बताई जाएंगी। मिलते हैं तब तक के लिए take care, bye bye, see you soon, best of luck.